आजकल सभी न्यूज़ चैनल्स के ऊपर एक न्यूज़ दिखाई जा रही है कि अर्थ की जो इनर कोर है वो एक्चुअल में स्टॉप हो चुकी है, 2009 के अंदर स्टॉप हुई थी और उसकी डायरेक्शन जो है चेंज हो गई है। तो ऐसा कुछ न्यूज़ चैनल्स में दिखाया गया है, जैसे ये डेली न्यूज़ एंड एनालिसिस के अंदर ये दिखाया गया है कि new study reveals earth inner core has stop spinning and may be changing direction. For example India Today ने भी बताया है, आज तक वालों ने भी बोला है, earth core has stop spinning, may be changing direction, what happens now, what will be happen. And they also show that the rotation came to grinding halt in 2009। Means जो अर्थ की जो स्पिन की जो रोटेशन थी वो 2009 में एंड हो चुकी है, ऐसा कुछ उन्होंने दिखाया गया है। बट एक्चुअल में एक रिसर्च पेपर अभी जारी हुआ है, उसके अकॉर्डिंग इन्होंने ये जज किया है। बट उसमें क्या लिखा है उसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि अर्थ के अंदर एक्चुअल में जो हम जियोलॉजिस्ट मानते हैं वो क्या है। एक कोर होती है जो कि सॉलिड इनर कोर हम बोलते हैं, सॉलिड कोर है वो सॉलिड और मोस्टली जो है फेरस और निकल्स के बनी होती है। और उसके बाहर है लिक्विड आउटर कोर जिसको हम बोलते हैं, फिर मेंटल है, क्रस्ट है। क्रस्ट जो है ऊपरी सरफेस जिस पे हम रहते हैं वो क्रस्ट है, ठीक है। सो जो कोर वाला पार्ट है, मीन्स सॉलिड एंड लिक्विड वाला पार्ट, वो उसका जो रोटेशन है वो अनसिमिलर है as compare to mantle and crust. Mantle और क्रस्ट जो है वो एक साथ रोटेट करती हैं, बट जो कोर है उसका थोड़ा सा रोटेशन अलग है। मीन्स पहले तो एक डिग्री ये फास्टर रोटेट करती थी as compare to earth surface, but अब क्या हो रहा है उसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करेंगे तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि अर्थ के अंदर जो है लेयर्स कौन कौन सी है। कोर है, मेंटल है, क्रस्ट है, ठीक है। कोर, कोर के अंदर ही अपने जो भी मैग्नेटिक एलिमेंट्स होते हैं फेरस और निकल वो पाए जाते हैं, जिनकी वजह से ही अर्थ के अंदर मैग्नेटिक फील्ड बनता है। अर्थ के चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड बनता है जो कि बहुत सी चीजों से हमारी सुरक्षा भी करता है अर्थ की। फॉर एग्जाम्पल जो चार्ज पार्टिकल्स आते हैं सन से या एक्स्ट्रा गैलेक्टिक जो भी रेडिएशन आती है, चार्ज पार्टिकल आते हैं, उनको डिफ्लेक्ट करने के काम आता है जो हमारा अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है। प्लस जो भी हमारे प्लेन्स चलते हैं या फिर पानी के अंदर जो शिप चलती हैं उनको डायरेक्शन देने के काम आता है मैग्नेटिक फील्ड। अगर ये नहीं होगी तो डायरेक्शन का नहीं पता लगेगा हमें, कंपास जो है काम नहीं करेगा अगर मैग्नेटिक फील्ड नहीं होगा तो। सो वो तो जस्ट एक नॉर्मल सी चीज है, बट मेन जो फैक्टर है वो सोलर जो चार्ज पार्टिकल है उनसे इफेक्ट जो है वो उसको रिड्यूस करता है हमारा जो अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है वो।
सो, अब हुआ क्या है, जो कोर है और मेंटल है, क्रस्ट है, उनके बीच में जो रोटेशन का डिफरेंस है वो कितना है, और जो नई रिसर्च, न्यू रिसर्च अभी आई है तेईस जनवरी को, ये एक आर्टिकल, दो आर्टिकल एक्चुअल में जो है पब्लिश हुए हैं। एक तो ये है multi decadal variation of earth inner core rotation, in earth के इनर कोर की रोटेशन के बारे में बताया गया इसमें। And same has earth inner core stop its strange spin. ये दोनों ही नेचर के अंदर छपे हैं, नेचर के अंदर पब्लिश हुए हैं, और इन्होंने यही लिखा है कि अर्थ की जो कोर है वो स्पिन होना बंद हो गई है as compare to the outer layers of earth. इसमें इस लाइन का जो है मीनिंग ठीक से पढ़ना है, समझना है क्या लिखा है कि कोर की जो स्पिन है और जो आउटर लेयर्स की स्पिन है उसके कंपैरिजन में जो अर्थ की कोर है उसने स्पिन करना बंद कर दिया है। That means जो आउटर लेयर्स हैं एंड स्पिन है उनकी रोटेशन सेम हो गई थी 2009 के अंदर। बट अब अपोजिट का मतलब क्या है, पहले तो मैंने बोला था कि एक डिग्री फास्टर रोटेट करता है, तो अपोजिट का मतलब वो थोड़ा सा स्लो रोटेट कर रही है core as compare to outer layers. Earth की कोर जो है वो स्पिन करना बंद नहीं हुई है, स्पिन करना बंद हुई है as compare to outer layers. Means जैसे मैं कहूँ कि ए, ए, अपने कोई सैटेलाइट है और वो अर्थ के ए, एक ही आसमान के अंदर अर्थ के ऊपर हमें एक ही जगह दिख रहा है, that means वो स्टेशनरी नहीं है ना। That means क्या है, जो अर्थ हमारी रोटेट कर रही है उसी स्पीड से वो सैटेलाइट भी रोटेट कर रहा है, ठीक है, मतलब ये रिलेटिव में बात हो रही है, ठीक है। सो अर्थ की जो इनर कोर है और जो आउटर लेयर्स हैं उनके बीच में जो रोटेशन का डिफरेंस था वो 2009 में एंड हो गया था, लेकिन अब जो है वो धीरे-धीरे अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है। मीन्स उसका जो रोटेशन है वो धीरे-धीरे कम होता जा रहा है, ठीक है। मीन्स ज्यादा रोटेशन, इसमें ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता, लगभग हम ये कहते हैं 35 साल का इंटरवल होता है, 35 साल के अंदर वो दोबारा से बराबर हो जाएगा, अर्थ का इनर और आउटर जो है लेयर्स है उनकी रोटेशन बराबर हो जाएगी, एंड then फिर ज्यादा हो जाएगा, एंड फिर धीरे से वही धीरे धीरे कम होता जाएगा, एंड फिर बराबर हो जाएगा, फिर कम होगा, ऐसे ये एक पीरियड चलता रहता है। बट we can't say कि अर्थ की जो स्पिन है उसने स्टॉप कर दिया है स्पिन करना। अर्थ की स्पिन, अर्थ की जो कोर है उससे उसका जो स्पिन है वो स्टॉप है as compare to outer layers. Means उसका जो स्पिन है और आउटर लेयर्स का स्पिन है वो सेम 2009 के अंदर हुआ था। ऐसी ये रिसर्च जो है पब्लिश हुई है, रिसेंट आर्टिकल पब्लिश ऑन जनवरी 23, 2023।
राइट। सो I hope ये आपको क्लियर हुआ होगा कि अर्थ की जो कोर है उसने स्पिन करना बंद किया था as compare to outer layers, ठीक है। अ, उसका ऐसा मतलब ये नहीं कि अर्थ की कोर जो है स्पिन ही नहीं कर रही है। अगर अर्थ की कोर जो है स्पिन नहीं करेगी तो उसका इफेक्ट क्या होगा, उसका इफेक्ट मैं आपको बताता हूँ क्या इफेक्ट होगा। जैसे मैंने आपको बताया है कि, अ, अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है हमें किस किस चीज से बता, बचाता है, तो वो क्या है। देखो फॉर एग्जांपल हम सन का ही केस लेते हैं। सन के अंदर से चार्ज पार्टिकल आते हैं mostly, for example we can consider protons, they have a large amount of energy, right. So each proton can escape, uh, around 120 oxygen molecules. मतलब इतनी सफिशिएंट एनर्जी होती है कि एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल की एस्केप एनर्जी से भी ज्यादा होती है एक प्रोटॉन की एनर्जी। इतनी एनर्जी से सन से वो प्रोटॉन, सन से जो चार्ज पार्टिकल आते हैं उनकी एनर्जी काफी हाई होती है। अगर ये जो मैग्नेटिक फील्ड इसमें शो हो रहा है अर्थ का, अगर ये नहीं होगा तो ये जो च-, solar wind जो है, सोलर फ्लेयर से जो सोलर विंड आ रही है, सोलर विंड मीन्स जो चार्ज पार्टिकल्स आ रहे हैं वो डिफ्लेक्ट नहीं होंगे। डिफ्लेक्ट नहीं होंगे तो वो हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर आएँगे, एटमॉस्फेयर के अंदर आएँगे तो वो ऑक्सीजन, जो कि ऑक्सीजन हमारा बिल्डिंग ब्लॉक है, ऑक्सीजन की वजह से हम जिंदा रह पाते हैं, हम सांस ले पाते हैं, उनको सभी को एस्केप कर देंगे। मीन्स वो, अ, इन प्रोटॉन से अपनी, अ, इन प्रोटॉन से एनर्जी लेंगे और उस, उस एनर्जी से वो एस्केप हो जाएँगे। Means each proton can escape up to 120 oxygen molecules. That will be a very huge, uh, disaster for Earth, because, uh, oxygen is a building block of every human life. So oxygen खत्म हो जाएगा, मीन्स ozone layer जो है खत्म हो जाएगी। प्लस अगर ozone layer खत्म हो रही है तो that means जो यूवी रेडिएशन है जिनसे भी हम, अ, बचते हैं because of, uh, ozone layer, वो भी रेडिएशन अर्थ के अंदर, अर्थ के एनवायरनमेंट में पहुँच जाएँगी, जो कि काफी इफेक्टिव होती है, जिसकी वजह से कैंसर वगैरह की काफी सारी डिजीज हो सकती हैं। सो मेन इफेक्ट ये होगा अगर मैग्नेटिक फील्ड नहीं होगा, अगर स्पिन, अ, अर्थ की जो कोर है उसने स्पिन करना बंद कर दिया तो, राइट। अगर कोई प्लेन जा रहा है तो वो प्लेन को कोई डायरेक्शन नहीं मिल पाएगी और वो प्लेन जो है खो जाएगा या फिर प्लेन जो है क्रैश हो जाएगा कहीं पे भी। सो प्लेन जो है या फिर शिप जो है वो नहीं चल पाएँगी विदाउट मैग्नेटिक फील्ड। आल्सो जो हमारे जो बर्ड्स होते हैं उनको भी मैग्नेटिक फील्ड्स का जो है, अ, इफेक्ट उनको फील होता है, जिसकी वजह से वो फ्लाई करते हैं, तो वो भी ठीक से फ्लाई नहीं कर पाएंगे, वो भी टक्कर मारेंगे इधर उधर कहीं। सो ये सब डिजास्टर इफेक्ट देखने को मिलेंगे अगर अर्थ का जो है मैग्नेटिक फील्ड जो है खत्म हो जाएगा, that means अगर अर्थ की कोर ने स्पिन करना बंद कर दिया तो। अर्थ की कोर स्पिन करती है तो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है। क्यों? क्योंकि अर्थ की कोर मैंने बताया जो आउटर लेयर है अपनी वो लिक्विड फॉर्म में है और फेरस और निकल के आयंस हैं, मीन्स फेरस और निकल जो एटम है वो आयनाइज फॉर्म है because of high temperature, और वो आयंस जो है अगर कोर जो है रोटेट कर रही है that means वो आयंस भी रोटेट कर रहे हैं, that means ions move कर रहे हैं, तो आयंस मूव करेंगे, चार्ज पार्टिकल मूव करेगा, तो वो एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करता है, जो जिसकी वजह से हमारे नॉर्थ पोल और साउथ पोल बनते हैं, राइट। सो अगर वो नहीं होगा तो सन की जो रेडिएशन है सीधा हमारे एक्सोस्फीयर, थर्मोस्फीयर, मेसोस्फीयर से होते हुए stratosphere and troposphere, troposphere is the deepest layer of earth atmosphere, तो वहां तक जो है सोलर की जो चार्ज पार्टिकल हैं, एनर्जेटिक चार्ज पार्टिकल हैं, वो पहुंच जाएंगे and they can escape oxygen molecules from there. So इससे काफी इफेक्ट होगा, काफी क्या अर्थ का जो है धीरे धीरे सब जो लाइफ, ह्यूमंस लाइफ है वो धीरे धीरे खत्म हो जाएगी, क्योंकि ऑक्सीजन ही नहीं बचेगा तो कुछ नहीं बचेगा। सो अर्थ की स्पिन जो है वो रोटेट करना बंद हुई थी as compare to outer layers. ये लैंग्वेज थोड़ा सा इंग्लिश की लैंग्वेज थोड़ा इसको ध्यान से पढ़ना है, रिसर्च पेपर में ऐसा ही लिखा हुआ है बिल्कुल। तो उस लैंग्वेज को थोड़ा सा मैनिपुलेट करके न्यूज चैनल्स ने ब्रेकिंग न्यूज बना के कि अर्थ की कोर ने स्पिन करना बंद कर दिया और उससे काफी इफेक्ट होंगे, ऐसा कुछ ब्रेकिंग न्यूज बना के वो शो अप कर रहे हैं, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। इसके माइनर इफेक्ट देखने को मिलते हैं कि अर्थ की कोर जो है उसका spin rate जो है अगर चेंज होता है आउटर लेयर्स के अकॉर्डिंग, आउटर लेयर्स के अकॉर्डिंग कम होता है या ज्यादा होता है, तो उसके अकॉर्डिंग पूरे अर्थ के अंदर इफेक्ट देखने को मिलता है। जैसे इसका जो रोटेशन पीरियड है उसके अंदर चेंज आया था पिछली साल जो है थोड़ा सा जल्दी हो गया था रोटेशन, राइट। तो ये माइनर इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं because जो रोटेशन पीरियड है कोर का और आउटर लेयर्स का उसमें ज्यादा फर्क नहीं है। पहले एक डिग्री था एक साल के अंदर, अब तो वो धीरे धीरे कम हो गया और 2009 में तो बराबर ही हो गया था, एंड then वो इनर कोर जो है रोटेशन स्पीड उसकी कम हो गई है as compare to outer layers.
राइट। सो ये एक न्यूज़ आपके साथ शेयर करनी थी क्योंकि सभी न्यूज़ चैनल्स में यही न्यूज़ दिखाई जा रही है जो कि थोड़ा बहुत गलत इफेक्ट डाल रही है सबके मन में। सबके मन में थोड़ा सा डर भी हो रहा है कि अगर का मैग्नेटिक फील्ड खत्म हो जाएगा क्योंकि स्पिन करना बंद कर दिया है। The, the, The core movie है उससे रिलेट कर रहे हैं, इस, इस जो इंसिडेंट है, इस जो रिसर्च पेपर की जो रिजल्ट्स हैं उसको रिलेट कर रहे हैं। सो, ऐसा कुछ नहीं है, है कि अर्थ की कोर ने स्पिन करना बंद कर दिया है। स्पिन करना बंद किया था as compare to outer layers, means outer layer और जो कोर है उसने स्पिन बराबर किया था 2009 के अंदर, ठीक है। और अब अर्थ की कोर जो है वो थोड़ा सा, आ, उसकी रोटेशन स्पीड जो है कम हो गई है as compare to outer layers. अब ये ऐसा क्यों होता है, कम या ज्यादा क्यों होता है, इसके ऊपर कोई भी एक्सप्लेनेशन नहीं आई अभी तक। सो वो जियोलॉजिस्ट जो है वो कोशिश कर रहे हैं कुछ, अ, जो, अ, रिजल्ट निकाल सकें किसी भी, अ, ऑब्जर्वेशन से। सो मेन ये ऑब्जर्वेशन आया है ग्रेविटेशनल वेव से। ग्रेविटी वेव जो है वो जनरेट होती हैं because of the rotation, differential rotation of core and, uh, mantle and crust. So जो ग्रेविटी वेव जनरेट हो रही है उनकी वजह से ये रिसर्च पेपर जो है हमारे आए हैं। इसमें भी ऐसा ही लिखा है, अर्थक्वेक डाटा, अर्थक्वेक जो आती है वो ग्रेविटी वेव्स, प्रेशर वेव्स की वजह से आती है। In that inner core stop, uh, uh, stop rotating faster than the rest of the planet in 2009, right? इस लैंग्वेज को थोड़ा समझो क्या लिखा है। वही चीज लिखी है कि पहले फास्टर रोटेट कर रही थी लेकिन 2009 के अंदर वो फास्टर रोटेट करना बंद कर दी गई। But not all researchers agree, अभी भी उसके बारे में, अ, सभी रिसर्चर्स ने एग्री नहीं किया है। ये रिसर्च आर्टिकल हमारे 23 जनवरी में पब्लिश हुए हैं दोनों, एक ये वाला एंड एक ये वाला। सो ये न्यूज आपके साथ शेयर करनी थी, आई होप आपको समझ में आया होगा एंड इसका इफेक्ट जो है क्या-क्या हो सकते हैं अगर स्पिन करना बंद कर देगी अर्थ तो। Thank you very much.